तो डिया श्पुडेंट आज की इस क्लास में हम कक्षा 11 गड़े तिरमासिक परिक्षा 23-24 के पेपर को complete solve गरने वाले हैं आज की इस क्लास में आपको बहुत को सीखने भी लेगा तिरमासिक परिक्षा 24-24 में जो आपका पेपर होने वाला है वो भी लगबग इसी pattern पर होगा तो आपको आइडिया लगेगा आज का पेपर देखे कि पेपर कितने नंबर का होना है कितने नंबर के विकल्प आपसे पूछे जाएंगे, कितने खालिस्तान आएंगे, कितनी सही चोड़या सारी कुछ चीजें आज की इस क्लास में complete होने वाले हैं तो complete paper का solution हम करेंगे साथ ही आपको बता लगेगा कि आपका जो flavor से वो कहा तक मुछा जाएगा कितने चेप्टर तक के question इसमें पूछे जाने वाले हैं ठीक है, सारी जीजें आज इस वीडियो में आपको बताऊँगा तो complete देखीएगा, आपको बहुत कुछ इस वीडियो से सीखने मिलेगा चलिए तो सबसे पहले मैं आपको solution करवा देता हूँ पूरे पेपर का, सबसे पहले आपसे पूछे जाएगे असी नंबर का पेपर आपने देख लिया यहाँ पर सबसे पहले आपसे पूछेगा सही विकल्प चुनिए आप सही विकल्प आपसे पूछे जाएगे भी 6 नंबर के B minus 3, B minus 2 A plus 1 1 के बराबर हो तो A plus B का मान कितना होगा देखो भई, ये क्या है, ये क्रमेती योग में ये भी क्रमेती योग में, ये भी क्रमेती योग में तो इनके संगात अब बराबर हैं तो यहां से 3 के बराबर में कितना हो जाएगा 3 के बराबर हमें हो जाएगा A plus 1 तो यहां से 3 minus 1 बराबर कितना आ गया A या हम कहे सकते 2 बराबर A एक का मान तो आ गया 2 इसी पिरकार B minus 2 के बराबर में 1 है B minus 2 बराबर 1 तो B का मान कितना आ जाएगा 1 plus 2 B बराबर हो जाएगा 3 ठीक है हम से पूछा गया है A plus B कमान तो A कमान 2 B कमान 3 जोड़ेंगे कितना जाएगा 5 इसकी आंसर आपका हो जाएगा option number C 5 I hope clear हो गया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं वो देखते हैं इसका next question question number 4 आपसे पूछा गया है 450 डिगरी की रैडियन माप देखिए अब रैडियन माप निकालना मैंने आपको सिखाया हुआ कैसे निकालते हैं देखिएगा 450 डिगरी की रैडियन माप 450 रैडियन में बदने के लिए हम 180 बटे पाई बटे 180 का गुड़ा करते हैं पाई बटा 180 डिवाइड करेंगे 0 से 0 कट जाएगा आप 3C डिवाइड करेंगे तो 6 बार कटेगा 3C डिवाइड करेंगे तो 15 बार कट जाएगा फिर 3C डिवाइड कर I की power 16 का मान plus 1 होता है. I की power 16 कैसे निकालेंगे भी? I की power 16 को हम लिख सकते हैं. I की power 4 और लिखेंगे. I की power 16 को हम लिख सकते हैं. I की power 4 और इसकी power 4. I की power 4 का मान 1 और 1 की power 4 का मान 1 हो जाएगा. तो answer हो जाएगा option number 2. minus 3 minus 4 I का गुड़ात्मक प्रितिलों क्या हो जाएगा भई? Option number 1. गुड़ात्मक प्रितिलों का क्या formula होता है? A बटे में A का वर्ग प्लस B का वर्ग प्लस minus IB के बटे में इस दर लिख देता हूँ में नीचे. देखेंगे यहाँ पर देखेंगे. A बटे में A का वर्ग प्लस B का वर्ग प्लस minus IB के वर्टे में आ जाता है A का वर्ग प्लस B का वर्ग तो इससे solve गरेंगे option number T. A correct हो जाएगा ठीक है? चलिए खालिस्तान देखते हैं. रेक्तिस्तानों की पूर्टी कीजिए. यह भी आपसे 6 number के पुछे जाएगे. A intersection A dash बराबर क्या होता है? तो यह आपका 5 हो जाता है. A cross B बराबर B cross A हो. तो समच्चे A और B कैसे होते हैं? समान समच्चे होते हैं. तब यह दोनों का cross multiply जो है या कार्तिय गुडन बराबर हो शकता है. ठीक है? cos alpha का मान एक बटे दो है. तो sine 2 alpha का मान कितना होगा? देखिए. cos alpha. cos alpha का मान आपको दिया गया है. 1 बटे 2. तो यहाँ से alpha का मान कितना हो जागा? देखना. cos alpha बराबर. एक बटे 2 को हम से लिख सकते है. cos 60 degree. तो यहाँ से cos से cos कटके alpha का मान कितना आगया? 60. यानि alpha 60 आगया. हमारे पास कितना है? sine 2 alpha. alpha का मान रखेंगे. तो 2 बड़ा 60 हो जाएगा. यानि sine 120 का मान हमें निकालना है. ठीक है? अब sine 120 का मान कितना होता है? 1 upon 2 होता है. तो इसका अंतर कितना हो जाएगा? 1 upon 2 हो जाएगा. बस समझे? चले. सम्मिश्र संख्या 5 minus 3i का सहियोग में. इसका सहियोग में हो जाता है 5 plus 3i. x के उन मानों को जो दिये गए आसमिका को एक सत्यकत्र बनाते हैं. उन्हें आसमिका का हल कहते हैं. ठीक है? 5x plus 6y less than 7 एक सुनिश्चित. सुनिश्चित आसमिका है. ठीक है? ये खालिस्तान हो गए. इसी प्रकार से आपसे पुछे जाएंगी शत्य और अशत्य. तो यहां पर आप देखिए. 6 नंबर के ये भी आपसे पुछे जाने वाले है. A, B मैंसे कोई आपरी में समुच्चे है. तो A x B भी आपरी में समुच्चे होगा. राइट हो जाएगा. A x A x A मैं A, B, C जहां A, B, C तीनों ही सेट A के अभियाभ है. तो A, B, C किर्मित्रक किलाता है. राइट हो जाएगा. एक पूर्ण परी किर्मन का तीन सो साटवा भाग एक डिगरी किलाता है. ये भी राइट आंसर हो जाएगा. A intersection, A union, A डेस का union, पाइडेस वराबर A होता है. ये आपका रोंग है. A, Q का मान नहीं होता है. माइनस अंडरूर्ण मन. तो कि A, Q बराबर होता है. माइनस का आई. ठीक है? And 2X प्लस 3Y बराबर 4. एक रहकेक आसमी का ये भी गलात होगा. क्योंकि यह है एक रहकेक समी करने. रहकेक आसमी का नहीं है. ये आपके खाल इत्तान होगा है. अगला question आपसे बुच्छ रहे हैं. सही जोडियां मिलाए है. इस तब A की जोड़ी इस तब B से मिलानी है. तो 10 minus theta मान. 10 minus theta का मान होता है minus 10 theta. तो first number की जोड़ी हो जाएगी. ठीक है? A union V intersection. इसका मतला होता है A intersection. A intersection V intersection. सही 90 minus theta होता है cos theta. तो ये जोड़ी हो जाएगी. आपकी सबसे last में. 180 degree का मतला होता है pi degree. pi radian. ये हो जाएगा C option. एंड A intersection V का hold S. इसका मतला होता है A intersection union V intersection. ठीक है? सेक 90 minus theta का मतला होता है cos theta. A into 5 बराबर होता है pi. ये आपकी हो गएं सही जोड़िया. उम्मीदे ये आपको समझ में आ गई होंगी. चलिए आप लाश्ट प्रिश्न आपसे पुझा गया है. सही विगल. स्वरी. एक सब्द एक बाक्ति में उत्तार देकर लिखना है. यदि A में 4 अभयब हैं. तो A के कितने उपसमुच्चे होंगे? देखो भी उपसमुच्चों की संख्या होती है 2 की पावर N. अब 2 की पावर N जहां अभयबों की संख्या होती है. तो कितने है अभयब 4? तो 2 की पावर 4 का मतलब 16. इसका अंसर हो जाएगा 16. एक फ़लन Fx बारावर N-5x प्लस 6 द्वारा परिवास देते हैं. तो F-3 का मानने का लिए. तो F-3 में हमें क्या करना है? X की जगए माइनस 3 रखना है. तो माइनस का 5x की जगए रखनेंगे माइनस का 3 प्लस का 6. तो 5-3 पंद्रा हो जाएंगे प्लस के और यहां प्लस का 6. पंद्रा हो जाएगा 21 इसका आंसर हो जाएगा. ठीक है वह? अगला प्रिशन. एक डिगरी में कितने सेकेंड होते हैं तो लिखना 36 सेकेंड होते हैं. कितने? 36 सेकेंड होते हैं. इसको हम लिख सकते हैं. आई की पावर 36 इंटू आए. प्लस में क्या हो जाएगा वही? 4. तो 1 आई की पावर 36 का मान हो जाएगा. प्लस का 1 यानि 1 अपन के वल कितना आजाएगा? आई की पावर 36 को हम लिख सकते हैं. आई स्क्वेर की पावर 18. आई स्क्वेर का मान माइनस 1. माइनस 1 की पावर 18 बराबर में कितना आगया? 1. तो सीधा 1 का गुड़ा आई में क्या? आई आई का उपर नीचे गुड़ा कर देंगे. प्लस का 4 है. अब इसमें आई का गुड़ा भाग करेंगे. उपर भी आजाएगा. आई नीचे आई का आई में गुड़ा करेंगे. तो आई स्क्वेर हो जाएगा. प्लस का 1. ठीक है? आई स्क्वेर का मान 1 होता है. तो यह आपके पास आजाएगा. माइनस का आई प्लस का 4. इसी को हम लिख सकते हैं. 4 माइनस आई. यह आपका आउसर हो जाएगा. तो कितना हो जाएगा वह इसका आउसर? 4 माइनस का आई. ठीक है? समिच रंग क्या? माइनस 3 प्लस 1 का मापांक नेखी. तो इसका मापांक भाजाएगा. अंडरूट A स्क्वेर यानि माइनस 3 का स्क्वेर प्लस 1 का स्क्वेर. कितना हो जाएगा? 3 का स्क्वेर 9 प्लस 1. अंडरूट 10 इसका आउसर हो जाएगा. ठीक है? पलन वाए बराबर कॉस X का प्रीसर होता है. माइनस 1 से प्लस 1. ठीक है? यह इसका प्रीसर होता है. X is that X belong to R. माइनस 4 X less than equals 6 को अंतराल के रूट में देखो. यहाँ पर X जो है वो 4 से बढ़ा है. माइनस 4 से बढ़ा है. यानि कि माइनस 4 के सामने आएगा open interval. एंड 6 से छोटा और 6 के बराबर भी है. तो यहाँ पर 6 के सामने आजाएगा close interval. यह इसका answer हो जाएगा. उमीदे बच्चों आपको यह paper अच्छे तरीके से समझ में आगया होगा. इसी तरीके से आपको सारे objective करने हैं. इस paper से आने वाली paper में आपको काफी ज्यादा help मिलेगी. बाकि यह question आप लोग देखे. यह तोधोगो नमबर के question आपसे पूचे गए है. और इन question को देखकर आप idea लगा सकते हैं कि chapter number कितनी तक आपसे पूचे का तिर्मासिक परिक्चा में. ठीक है? तो यहाँ पर आप से 5 और 6 chapter के question पूचे गए. 6 से ज़्यादा chapter question नहीं पूचे गए. ठीक है तो आपको अपनी तयारी 6 तक कर लेनी है बागी तो हो जाएगा ठीक है उम्मीद है आपको इस पेपर से काफी ज़्यादा हेल्प मिलेगी एक बार अपनी राइक कमेंट सेक्शन में जरूर लेखें